Zincris syrup जो कि 20 mg syrup रहता है। आज हम जो बात करने वाले हैं वो 100 ml syrup के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका M R P ninety one point eight three rupees रहता है। ये सिरप जो कि क्या करता है कि इम्यूनिटी को बूस्ट करने में हेल्प करता है और ये बहुत सारे केसेस में यूज़ होता है, जैसे कि डायरिया, चिल्ड्रन का एज वगैरह सब में बहुत सारे में केसेस में इसको यूज़ किया जाता है। तो इस वीडियो में मैं इसका यूजर्स, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, कैसे यूज होता है, ड्रग कैसे काम करेगा और इसको कब तक पिलाना और इसको पिलाने से क्या बेनिफिट होता है या क्या साइड इफेक्ट होता है, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करूँगा ताकि आपको zincris syrup के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो ये एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया जा रहा है, मेडिकल स्टूडेंट और हेल्थ केयर स्टूडेंट के एजुकेशन पर्पस के लिए। तो कोई भी मेडिसिन या कोई भी सिरप पिलाने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। Zincris syrup जो कि बनाया जाता है सिप्ला फार्मा के द्वारा बनाया जाता है। इसके अंदर कंटेंट की बात करें तो जिंक एसीटेट ओरल सॉल्यूशन रहता है और ये 100 ml की सिरप बोतल में रहता है, जिसका M R P ninety one rupees रहता है। ये सिरप जो कि क्या करता है कि जिंक इसके अंदर रहता है, जिंक जो कि क्या करता है कि इम्यूनिटी बूस्टिंग में हेल्प करता है और ये न्यूट्रिशन सप्लीमेंट देता है, ऑब्जर्वेशन करने में हेल्प करता है कैल्शियम्स को बॉडी के अंदर। और ये सिरप क्या करता है कि ट्रीटमेंट करता है इम्यूनिटी डेफिशिएंसी डिसऑर्डर का, ये ट्रीटमेंट करता है और ये बेस्ट न्यूट्रिकल सपोर्ट देता है, जैसे कि कार्डियक में, डायबिटीज़ में, ट्यूबरक्लोसिस में और रूमेटिक पेशेंट्स में इसको यूज़ किया जाता है। और जो पेशेंट्स एक्यूट या क्रोनिक डायबिटीज से यूज़ हो रहा है तो उसमें भी इसको यूज़ किया जाता है। zincris syrup जो कि क्या करता है कि रिकमेंडेड किया जाता है बेनिफिशियल के लिए, जैसे कि ये रिड्यूस कर देता है टाइम को, जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में, डायरिया में और वुंड इन्फेक्शन में और इंजुरी में वगैरह इसको यूज़ किया जाता है, ताकि आपको इंजुरी वगैरह में, वुंड इन्फेक्शन में जल्दी हील मिलता है। तो इसको कैसे पिलाने का है कि जो बच्चा छः मंथ्स का है उसको two point five M L one से डे पिलाने का है चौदह दिन के लिए, और जो बच्चा छः मंथ से ऊपर है उसको पाँच एम एल पिलाने का दिन में एक बार चौदह दिन के लिए। तो ऐसे जैसे डॉक्टर बोलते हैं तो वैसे पिलाने का। तो इस सिरप के बारे में कुछ भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अदरवाइज जो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है वहाँ पे पूछ सकते हो। चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट किए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाए ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।